Youth जो हमारा भारत का यूथ, वैसे कहते हैं कि दुनिया भर में भारत में सबसे युवा यूथ है, मतलब सबसे कम उम्र के युवा यहाँ पर हैं, लेकिन डिस्ट्रैक्टेड बहुत हैं।
जी।
इनकी बहुत सारी समस्याएं हैं। समाधान कोशिश करते हैं कि आप आपके शब्दों से मिल जाए तो बहुत अच्छा है। सबसे पहले तो Distraction पे चलते हैं, बहुत Distraction है। ठीक है, स्कूल टाइम तक ठीक रहता है, लेकिन जैसे युवा अवस्था में आता है, सबसे बड़ी समस्या, जैसे हम कई स्टेट्स को ले लेते हैं, आजकल ड्रग की प्रॉब्लम बहुत है। छोटी-छोटी समस्याएं लेते हैं, ड्रग की प्रॉब्लम।
जी।
माँ-बाप बच्चों को फ्रीडम, चलो ठीक है बच्चों को फ्री रखना है, फ्री रखना है, बच्चा बड़ा होगा उस चक्कर में पूछते ही नहीं है, या माँ-बाप नौकरी कर रहे हैं सुबह से शाम तक, बच्चों बच्चों पर ध्यान ही नहीं है। पता लगता है बच्चा बाहर जाके ड्रग ले रहा है, दवाइयाँ ले रहा है, किसी गलत संगत में पड़ गया है। कैसे बाहर निकले?
हाँ जी। मैं कहती हूँ समाधान से पहले समस्या देखिए।
हम्म।
सॉल्यूशन तो मिल ही जाएगा, पर प्रॉब्लम कहाँ से स्टार्ट हुई वो आपने ज़िक्र भी किया कि जब एक समय होता है समय देने का पेरेंट्स को, तो आज की इस इतनी आपाधापी में पहली बात तो वहाँ चूक जाते हैं पेरेंट्स कि काम कर रहे हैं।
हम्म। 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 हम्म।
काम किसके लिए कर रहे हैं कि बच्चों को अच्छा भविष्य दें, और वहीं आप बच्चों के भविष्य जो देना है उसी पे ध्यान नहीं देते, तो फिर बच्चे अब कहाँ जाएंगे?
हम्म। हम्म।
उनको कोई चाहिए बात करने वाला, कोई अपने फीलिंग शेयर करने वाला, दोस्त बना लेते हैं, दोस्तों में शेयर करते हैं।
हम्म।
कोई ऑफेंस ना हो, बट मैं ये कह सकती हूँ कि आज के डेट में अच्छाई देने वाले एक एक परसेंट दोस्त होंगे और नाइन्टी या नाइन्टी नाइन परसेंट जो लोग होते हैं वो बुराइयां देने वाले होते हैं।
ट्रू।
स्पेशली दोस्ती के नाम पे।
हम्म।
ये रिश्ता एक ऐसा है, बहुत अच्छा रिश्ता है, दोस्ती मित्रता हर गम में साथ खड़ा है, लेकिन यहाँ से बुराइयां शुरू हो जाती हैं।
हम्म। हम्म।
और यूथ क्या है, उसको कभी अच्छी चीज़ों के बारे में बताया नहीं गया।
हम्म।
Distraction इसलिए भी है क्योंकि अभी जो हम बात कर रहे हैं भक्ति की बातें, उनको बोरिंग लगेंगी कि इससे मेरा क्या लेना देना, मैं इससे क्यों, मैं क्यों सुनूं, मेरा क्या जुड़ाव है।
हम्म। ट्रू। ट्रू।
ये यही वो गलती करते हैं क्योंकि ये नहीं सुनेंगे तो कुछ और सुनेंगे, और कुछ और इसके अलावा कुछ और सुनना मतलब गलत चीज़ें सुनना होगा।
हम्म। हम्म।
तो पहली बात तो बचपन से माँ-बाप को बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है।
हम्म।
स्पेशली इवन मैं तो कहूँगी कि जब बच्चा गर्भ में आता है तब से ही उसकी क्लास शुरू हो जानी चाहिए अच्छे संस्कारों की, तब से ही शुरुआत होगी।
हम्म। हम्म।
वो सुन रहा है बैठा बैठा सब कि बाहर क्या हो रहा है, क्या चीज़ें, वहीं से भक्ति की शुरुआत करो, वहीं से संस्कारों की शुरुआत करो।
हम्म। हम्म। हम्म।
फिर अगर आप स्कूल भी भेज रहे हो तो बच्चों को ना बस स्कूली मशीन मत बनाओ, केवल बस भाग करके जा कर के डिग्री ले आ, हमारे लिए फर्स्ट आ जा, बस इतना ही नहीं होता काफ़ी।
हुँ।
सबसे ज़्यादा ज़रूरी है उसकी अंदर की कंडीशनिंग, उसकी भीतर की जो विचारें हैं, विचार हैं उनको पॉलिश करना। वो दो ही लोग कर सकते हैं, या तो स्कूल जो थोड़ा आजकल इतना नहीं कर पाते क्योंकि उनके पास सब्जेक्टिव बहुत प्रेशर है, लेकिन घर में पेरेंट्स, उनको इस बात पर ज़्यादा ध्यान देना चाहिए।
हुँ। हुँ। हुँ।
अब अगर आप ध्यान देने लग जाओगे, जैसे आपने नशे की बात करी, ड्रग्स की बात करी, आज बहुत सारा यूथ वृंदावन आ रहा है, ब्रज आ रहा है, बहुत आके वहाँ मज़े लेते हैं, आनंद लेते हैं।
ओके, ओके। हुँ।
यूथ को क्या चाहिए? इंजॉय चाहिए, लाइफ में उनको एंजॉय करना है।
हुँ।
अब अगर कोई उनको ये समझा दे कि इस रास्ते में इतनी इंजॉयमेंट है जिसका कोई एंड he नहीं है, आपको इतनी खुशी मिलेगी यहाँ पर, एक बार आ गए सब बर्डन, सब स्ट्रेस सब खत्म हो जाए।
हुँ।
पार्टी में क्यों जा रहा है यूथ? वो इसलिए जा रहा है क्योंकि उसको स्ट्रेस अपना रिलीफ करना है।
ट्रू।
वहाँ जा कर के नशा करेगा, थोड़ी देर गम भूल जाएगा, पी, पीता हूँ गम भुलाने को, तो वो उनके जहन में लोगों ने बिठा दिया कि गम भुलाना है तो ये एक तरीका है, पर आप उनको बताइए नहीं गम भुलाना तो ये भी एक तरीका है, तू मंदिर जा और जाके वहाँ जब हरे कृष्ण महामंत्र जोर जोर से बज रहा हो तो उस पर खड़ा होके उछल उछल के नाच, तेरी सारी टेंशन चली जाएगी।
हुँ। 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 नाच, वाह!
तो I am hundred percent sure कि वो जाएगा, एक बार तो जाएगा।
हुँ। हुँ।
जब उसे बताया जा रहा है कि ये एक बार ट्राई कर तो जाएगा, एक बार पहुंच गया ना बस, फिर ये डिवोशन एक ऐसा रास्ता, एंट्री है, एग्जिट नहीं है।
हुँ।
यहाँ आप घुस जाओगे तो फिर आपको फिर ना तो किसी नशे की ज़रूरत है।
हुँ।
अभी जिस हम भगवान के नाम की बात शुरू में हमने करी, दुनिया का सबसे बड़ा नशा है भगवान के नाम का नशा।
हुँ।
या तो ये चढ़ता नहीं है किसी को, और चढ़ जाए तो उतरता नहीं है।
उतरता नहीं है। हुँ।
ये मीरा को चढ़ा नहीं उतरा, सारी दुनिया लग गई पीछे उतारने, नहीं उतरा।
हुँ।
चैतन्य महाप्रभु को चढ़ा, ध्रुव प्रहलाद को चढ़ा, कोई नहीं उतार पाया।
हुँ।
तो अब अगर नशे में आज का यूथ जा रहा है, मैं कहती हूँ कि जो नशा वो कर रहे हैं उससे थोड़ा बड़ा नशा उनको दे दीजिए, छोटा नशा अपने आप छोड़ देंगे।
हुँ। ट्रू।
और बड़ा नशा है भक्ति का नशा, वो करने लग जाएंगे तो उनको लगे अरे ये कोई नशा एक रात को करके और आप ख़त्म हो जाते हो।
हुँ। हुँ।
आ, मैं कथा में भी ये ऐसे, मुझे थोड़ा शायरी का भी शौक है तो कथा में भी थोड़ा बोल देती हूँ कभी-कभी भगवान से जोड़ के।
हाँ। बोलिए। हुँ।
तो उसमें कहते हैं जाम पर जाम पीने से क्या फ़ायदा, रात को पी सुबह को उतर जाएगी।
वाह! हुँ। हुँ।
एक ही रात रहेगा उसका जो
सत्य बात।
नशा रहता है।
नशा है।
हुँ।
तो जाम पर जाम पीने से क्या फ़ायदा, रात को पी सुबह को उतर जाएगी, पर अपने मोहन से ऐसी तू नज़रें मिला, सारी उम्र नशे में गुजर जाएगी। एक बार अगर तुम अपनी आँखों से उनको देख लोगे ना, वो अगर आई कांटेक्ट हो गया जिस दिन, सबरे नशे मिट्टी में मिल जाएंगे। ऐसा नशा है भगवान के आँखों में, भगवान की सौंदर्यता में।
हुँ। हुँ।
तो थोड़ा सा बस डायरेक्शन देना है। मैं ह-, इस बात को टोटली सपोर्ट करती हूँ, आज का यूथ नास्तिक नहीं है, बस उसको सही तरीका समझाना है, एक सही, अ, तरीका बताना है कि satsang, भक्ति, भजन ये तुम्हारी स्ट्रेंथ है, ये तुम्हारी पावर है और ये पावर तुमको यहीं से मिलेगी, तब दुनिया से लड़ पाओगे।
हुँ। हुँ। हुँ।
अदरवाइज आज, आज क्या हो रहा है, अब बैटरी बस यूज़ ही करते रहोगे, चार्ज नहीं करोगे तो, तो ख़त्म होगी।
ट्रू।
आज यूथ की बैटरी ख़त्म हो रही है क्योंकि उनका चार्ज तो हो नहीं रहा, कहीं से चार्जिंग तो उनको मिल नहीं रही, बट यूज़ ही यूज़ हो रहा है दिमाग का, थॉट्स का, विचारों का।
हुँ। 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 हुँ।
चार्जिंग लेनी पड़ेगी और चार्जिंग है आध्यात्मिकता। जितने आप अध्यात्म से जुड़ोगे उतने चार्ज होगे।